हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल Ideal Dev Classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए इंग्लिश वर्कबुक लेके आए हैं जो कक्षा 6 से 8 के लिए है और सीजन 2022-23 है। सीजन मीन्स हुआ आपका सत्र 2022-23 और ये जो पुस्तक है आपकी राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा बनाई गई है। और इस पुस्तक के माध्यम से आज हम आपको जो ग्रेड 6 से 8 है उमंग समूह की वर्कशीटों को हल करा के बता रहे हैं। आज हम आपको worksheet कौन सी बताएंगे, worksheet 91। चलिए देखते हैं worksheet 91 में क्या कहा है। नंबर 3 दिया है, match the given word to the correct articles. इन शब्दों को सही आर्टिकल्स AN से मिलाइए। तो हमने आपको पहले ही बता चुके हैं कि जो आर्टिकल है इनको मिलाना है हमें, तो कैसे मिलाएंगे। सबसे पहली पहचान, यदि जो आपका वर्ड है वो कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है और उच्चारण भी कॉन्सोनेंट से हो रहा है, कॉन्सोनेंट मीन्स होता है व्यंजन से हो रहा है, तो आप किसका यूज़ करेंगे, ए का। फिर दूसरा देखिए, जो वर्ड आपका किससे शुरू हो रहा है, वावल से शुरू हो रहा है और उच्चारण भी कैसे हो रहा है, वावल से हो रहा है, तो आप समझिए कि उसमें कौन सा आर्टिकल लगेगा, एन आर्टिकल लगेगा। जैसे हम मंकी, मंकी, अब देखिए मंकी, मंकी, ये हमने क्या लिखे, मंकी। अब यहाँ पे हिंदी का जो म है ये क्या है, व्यंजन है। म क्या है, व्यंजन है। और यहाँ पे एम क्या है, कॉन्सोनेंट। तो कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है, उच्चारण भी किससे हो रहा है, कॉन्सोनेंट से, इसलिए किसका यूज़ करेंगे, ए का। अब देखो पेरोट, पेरोट में पी, पी क्या है आपका, कॉन्सोनेंट है, और प, पेरोट प से शुरू होता है, तो यहाँ पे प क्या है, व्यंजन है। यानी कि कहने का अर्थ ये हुआ आपका कि ये किससे स्टार्ट हो रहा है, कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है और हिंदी के व्यंजन से उसका उच्चारण ध्वनि निकल रही है, इसलिए किसका यूज़ करेंगे इसमें, ए का। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। टीचर, टीचर में भी क्या आ जाएगा, टी व्यंजन है और ट व्यंजन है, यानी कि कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है और कॉन्सोनेंट से ही उच्चारण हो रहा है, इसलिए किसका यूज़ करेंगे, ए का। फिर एरोप्लेन, एरोप्लेन में ए क्या है, वावल है, और ए हिंदी का क्या है, स्वर है, वावल से शुरू हो रहा है और उच्चारण भी वावल से हो रहा है, इसलिए किसका यूज़ करेंगे, एन का। तो इस प्रकार हमको जो क्या कहा था, match the given word to the correct article, तो हमने करेक्ट आर्टिकल से क्या कर दी, मैच करके बताए। पेरेट को किससे, ए से, टीचर को भी ए से, और आपका एरोप्लेन को एन से। तो इस प्रकार से आपका जो प्रश्न नंबर 3 था यहाँ कंप्लीट होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। इधर और नीचे भी दिया है आइसक्रीम, आइसक्रीम मैंने आई से शुरू, आई क्या है आपका, आई स्वर है, वावल है और उच्चारण भी वावल से हो रहा है, इसलिए इसका किसका यूज़ करेंगे? एन का। सॉन्ग में ए का, बनाना में ए का और ऑर्गिन में, ऑर्निन में एन का। उसके बाद आपका क्या बचा हुआ यहाँ पे? ईयर, ईयर में एन का यूज़ करेंगे। ईयर में किसका यूज़ करेंगे? एन का। देखिए ईयर को एन से मिला दिए, ओनियन को भी एन से मिलाए, एरोप्लेन को एन से मिला दिए, आइसक्रीम को भी एन से मिला दिए। फिर ए से किसको मिलाए? पेरोट, टीचर, सॉन्ग, बनाना। तो इस प्रकार से हमने क्या करके बताया आपको, मैच करके बता दिए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है? Match the word in the box and write them under the correct columns. And दिए गए शब्दों को पढ़कर सही स्थान पर उदाहरण के अनुसार लिखें। जैसे किंग। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया है, जो आपको कुछ वर्ड दिए हुए हैं, इन वर्डों में कौन सा आर्टिकल आएगा? ए आएगा, एन आएगा या नाइदर यानी नो, ए नॉर एन, यानी कि ए और एन दोनों नहीं आएंगे। तो हमने आपको पहले ही बता दिए कि जहाँ पे कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है और उच्चारण भी उसका कॉन्सोनेंट से हो रहा है, उच्चारण ध्वनि कॉन्सोनेंट से निकल रही है, तो वहाँ किसका यूज़ करेंगे? ए का। तो ए के नीचे कौन कौन आ जाएंगे? जैसे किंग आएगा, किंग आ गया, हाउस आ गया, क्लासरूम आ गया, क्लॉक आ गया, उसके बाद केमल आ गया, नर्स और वाल। ये किस में आ जाएंगे? एन के नीचे आ जाएंगे। ये देखिए हमने लिखे बता, ए के नीचे आ जाएंगे, सॉरी किसके नीचे आएंगे? ए के नीचे। उसके बाद एन जो स्वर से शुरू हो और उच्चारण भी स्वर से हो, यानी वावल से शुरू हो और उच्चारण भी वावल से हो, वह किसके नीचे आ जाएंगे? एन के। जैसे organ, eraser, ant, inkpot, ice, ice cream और एग्जैक्ट। इसको यहाँ पे और क्या आ जाएगा आपका? एक्स। तो ये एन के नीचे। और यहाँ पे शुगर, शुगर के साथ ना एन का यूज़ होगा ना ए का, ऑयल के साथ ना ए का यूज़ होगा ना एन का, और वाटर के साथ भी। अब इनके साथ ए एन का उपयोग क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि इन्हें गिना नहीं जा सकता। ए और एन का यूज़ वहाँ किया जाता है जो गणनी नाउन हो, और ये इन्हें गिना नहीं जा सकता। शक्कर, शुगर को एक शुगर या एक शक्कर नहीं कह सकते। ऑयल एंड तेल, तेल को एक तेल नहीं कह सकते, दो तेल नहीं कह सकते, पानी को एक पानी दो पानी नहीं कह सकते। इसलिए यहाँ पे ए एन आर्टिकल का यूज़ नहीं होगा, इसलिए यहाँ पे नाइदर आएगा।
तो इस प्रकार से आपका जो प्रश्न था यहाँ पे कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट आगे देखते हैं, आगे आपकी नेक्स्ट worksheet आ जाएगी 92। इसमें क्या कहा है, tick the correct answer and fill in the blanks. चित्र देखकर शब्द लिखें और सही का निशान लगाएं। अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये एप्पल है। देखते हैं यहाँ पे क्या है, ये आपका एप्पल, एप्पल ऐसा लिखेंगे एप्पल। अब यहाँ पे ए, इसका ए क्या है, स्वर है, और ये भी क्या है, स्वर है। इंग्लिश में वावल, ये वावल से शुरू हो रहा है और उच्चारण भी वावल से हो रहा है, इसलिए किसका यूज़ करेंगे, एन का। किसका यूज़ करेंगे हम यहाँ पे, एन का। तो यहाँ पे एन के पे हमने टिक मार्क कर दिए। एग, ये भी एग ई से शुरू हो रहा है, उच्चारण भी किससे हो रहा है, देखो वावल से शुरू हुआ, उच्चारण भी वावल से हुआ है, इसलिए क्या आएगा इसमें, एन आएगा। फार्मर, एफ क्या है, व्यंजन है, कॉन्सोनेंट है, ये कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है। और फार्मर फ भी क्या है, व्यंजन है, नहीं कॉन्सोनेंट है, इसलिए किसका यूज़ होगा, कौन से आर्टिकल का, ए आर्टिकल का। वॉच में भी ए आर्टिकल आ जाएगा क्योंकि ये कॉन्सोनेंट से शुरू हुआ है और कॉन्सोनेंट से ही उच्चारण हो रहा है। एलिफेंट, एलिफेंट में ये किससे, वावल से शुरू हुआ और उच्चारण किससे हो रहा है, वावल से हो रहा है, इसलिए एन आएगा। आपको ये ध्यान रखना है, वावल से शुरू होता है और वावल से ही उच्चारण होता है तो एन आर्टिकल लगेगा, और कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है और कॉन्सोनेंट से ही उच्चारण हो रहा है तो ए आर्टिकल आएगा। तो इस प्रकार ए और एन कहाँ यूज़ करना आपको बता। इसका बाद ये अम्ब्रेला, छाता को क्या कहते हैं, अम्ब्रेला। तो अब यहाँ पे अम्ब्रेला you किससे शुरू हुआ है, वावल से शुरू हुआ है, और अ उच्चारण ध्वनि भी अ से यानी वावल से हो रही, इसलिए किसका यूज़ करेंगे, एन का यूज़ करेंगे। तो इस प्रकार आपका जो प्रश्न था, चित्र देखकर सही शब्द लिखें और सही का निशान लगाएं। तो हमने यहाँ सही शब्द भी लिखे बताया आपको। देखिए हमने ये चित्र देखे, ये चित्र किसका है, अंडे का है, इसको कहते हैं एग। ये फार्मर एंड किसान का है तो फार्मर लिख दिए। घड़ी को वॉच, एलिफेंट, ये हाथी है तो एलिफेंट, और ये छाता को अम्ब्रेला। तो और सही आर्टिकल पे हमने टिक मार्क करके आपको बताया। इस प्रकार से आप इसे पूर्ण कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 है, fill in the blanks with a या एन the given passage, यानी खाली स्थान में ए एन लिखें। अब देखिए यहाँ पे हमें ए और एन का यूज़ करना है। माया is Khalistan good, अब यहाँ पे गुड आ रहा है तो अब आपको हमने बताया थे कि यदि कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है और कॉन्सोनेंट से उच्चारण हो रहा है तो किसका यूज़ करेंगे, ए का। यहाँ पे जी क्या है, कॉन्सोनेंट है, और गुड यानी ग भी क्या है, कॉन्सोनेंट है, इसलिए किसका यूज़ होगा, ए का।
फिर उसके बाद Maya and Rohit like to eat Khalistan mango. Mango में देखिए आप, मैंगो में एम कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है, उच्चारण ध्वनि भी कॉन्सोनेंट से हो रही, इसलिए किसका यूज़ करेंगे, ए का। फिर यहाँ पे ऑरेंज, ये वावल से शुरू हुआ, वावल से उच्चारण हो रहा है, इसलिए एन आएगा। Every day Maya and Rohit live in a house. अब यहाँ पे ए क्यों यूज़ की हमने, ये कॉन्सोनेंट से शुरू हुआ, कॉन्सोनेंट से उच्चारण हो रहा है। इसी प्रकार क्या हो गया, house with their mother and father, Maya father eats an egg every day. यहाँ पे हो गया आपका जो पैसेज था, इसमें जो खालिस्तान भरने के लिए कहा था, फिल इन the blank करने के लिए कहा था, आपको हमने fill in the blank A N से पूर्ण करके बताया है। इस पैसेज को पूरा पढ़ के बता दे रहे हैं। Maya is a good girl, Maya and Rohit like to eat a mango and an orange every day. Maya and Rohit live in a house with their mother and father, Maya father's eats an eggs every day. तो इस प्रकार आपका जो क्वेश्चन नंबर 6 था, फिल इन the blank और किससे करना था, ए और एन से, जो पैसेज थी उसे पूर्ण करके बताए। नेक्स्ट आगे देखते हैं worksheet 93। worksheet 93 में क्या दिया है उसको देख लेते हैं हम। Fill in the blanks with a and the, यहाँ पे आपको ए एन the का यूज़ करना है। जो आपका फिल इन the blank है उसमें ए एन the लिखकर वाक्य को पूरा करेंगे। देखिए, once there was Khalistan beautiful, beautiful ये बी क्या है, कॉन्सोनेंट है, और उच्चारण ध्वनि किससे निकल रही है, कॉन्सोनेंट से निकल रही है, इसलिए किसका यूज़ करेंगे, ए का। फिर गार्डन के पहले the article use होता है, एप्पल के पहले एन आर्टिकल, क्योंकि वावल से शुरू हुआ, वावल से उच्चारण हुआ। ऑरेंज के पहले एन आर्टिकल और गौरवा के पहले जी से यानी कि कॉन्सोनेंट शुरू हो रहा है, कॉन्सोनेंट से उच्चारण हुआ, इसलिए ए। इसी प्रकार गार्डन के पहले the, big के पहले ए, और उसके बाद नेक्स्ट लास्ट में दिया है the grand grant, तो इसमें the use होगा। फिर यहाँ गार्डन में the, grant में the, fruits में ए और गार्डन में द। इस प्रकार से यहाँ पे आपको हमने जो आपके फिल इन the blank से वो हम पूर्ण करके बताए। आप इस प्रकार से अपनी जो worksheet 92 का क्वेश्चन नंबर 6 को पूर्ण कर सकते हैं। नेक्स्ट इस प्रकार से यहाँ पे आपका जो worksheet 93, 92 और 91 पूर्ण होती हैं। यदि ये worksheet हमने जो आपको बताएं समझ आई तो आप हमारे चैनल Ideal Dev Classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।